Hello friends, तो जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, मैंने यहाँ पर एक ले लिया है amplifier board. तो फ्रेंड्स, ये जो amplifier board है वो है आपका इकतीस अठारह बोर्ड और ये टी पी इकतीस अठारह बोर्ड है और ये आपको अमेज़ोन पर मिल जाएगा ऑनलाइन और ऑफलाइन। अगर आप इसे लेकर आते हैं तो ये आपके लिए ज़्यादा बेस्ट रहेगा, क्योंकि ऑफलाइन आपको नब्बे रुपये का मिलेगा, ऑनलाइन आपको थोड़ा महंगा मिल सकता है। साथ ही साथ इसमें दो Speakers आपको चलाने के लिए दिए जाते हैं। यहाँ पर आप पंद्रह वाट तक के Speakers को यूज़ कर सकते हैं और तीन इंची के होने चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर आप जो हैं चार ओम और आठ ओम तक के Speakers को यूज़ करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि अगर आप इससे थोड़ा भी ज़्यादा ऊपर लेते हैं तो वो स्पीकर आपके थोड़े दिक्कत कर सकते हैं। यहाँ पर स्पीकर जो है ओम में आपको चार ओम में और आठ ओम में मिल जाते हैं। उनसे ख़ास यहाँ पर फ़र्क नहीं पड़ेगा कि आप उसमें ग्यारह इंची का स्पीकर यूज़ करते हैं या फिर चार इंची का या तीन इंची का, तो वो आपका मैटर है। और ये बारह वोल्ट पर चलता है, साथ ही साथ आप इसमें पंद्रह वोल्ट भी दे सकते हैं। अब इसको आप Bluetooth से भी चला सकते हैं, क्योंकि मेरे पास यहाँ पर एक ऑप्शन ये भी इसमें दिया हुआ है कि आप इसे Bluetooth से चला सकते हैं। और ये जो Bluetooth chip जो है आपको ऑनलाइन भी मिल जाती है, साथ ही साथ ये आपको ऑफलाइन भी मिल जाती है। अगर आप ऑफलाइन लेते हैं तो ये पचास रुपये का आपको मिल जाता है और ऑनलाइन आप देख सकते हैं प्राइस जा कर के अमेज़ोन पर। दूसरा यहाँ पर इस Bluetooth का फ़ायदा ये है कि ये फाइव वोल्ट पर आपको चलेगा और इससे आपको फ़ायदा सिर्फ यही रहेगा कि आप इससे अपने फ़ोन को दूर से ही जो है कनेक्ट करके चला सकते हैं। और अगर आप इस Bluetooth को लगाना नहीं चाहते हैं या फिर आप उसमें और फंक्शंस भी चाहते हैं, जैसे पेन ड्राइव है, चिप है या फिर ऑक्स केबल भी लगाना चाहें तो वो भी आप यहाँ पर लगा सकते हैं। और अगर आप उसको पूरा फंक्शनली बनाना चाहते हैं तो आपको Bluetooth मॉड्यूल यूज़ करना पड़ेगा, जो लगभग नब्बे रुपये के आसपास का आता है। तो उसके बारे में भी मैं आगे आपको बता दूंगा। साथ ही साथ इसके कनेक्शन आपको Bluetooth के और मॉड्यूल के दोनों के जो है circuit diagram आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाकर देख सकते हैं circuit diagram को और बना भी सकते हैं घर पर ही। अब देखिए यहाँ पर Bluetooth को पावर देने के लिए आपको चाहिएगा seven eight zero five I C, क्योंकि ये जो IC है वो आपको बारह वोल्ट से फाइव वोल्ट करके देगा कन्वर्ट, और जो Bluetooth है वो फाइव वोल्ट पर चलेगा और जो आपका amplifier है वो चलता है बारह वोल्ट और पंद्रह वोल्ट पर। तो बेस्ट यही रहेगा कि ये आप seven eight zero five I C को यूज़ करें, क्योंकि अगर आप इसको यूज़ नहीं करेंगे तो आपका जो Bluetooth है वो बारह वोल्ट लेते ही तुरंत ही ख़राब हो जाएगा। तो बेस्ट ये रहेगा कि आप seven eight zero five I C को यूज़ में ले लें और उससे जो है अपना Bluetooth को अच्छे तरीके से चला लें और अपना जो है एक अच्छा छोटा amplifier board बनाना चाहें तो घर पर ही आराम से इससे बना सकते हैं। और इसमें ज़रूरी नहीं कि आप देखिए लिथियम आयन बैटरी का यूज़ करें बारह वोल्ट की, या फिर जो बड़ी बड़ी बारह वोल्ट की बैटरी आती है, इसमें आप बारह वोल्ट का जो एडेप्टर आता है ना छोटा वाला जो साठ सत्तर रुपये के आसपास का आता है, उसे भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। और ये मैंने खुद ही यूज़ करके तभी मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि मैं उससे चला कर देखा है तो ये आराम से चल जाता है।
ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए यहाँ पर आपको लिथियम, अगर आप लिथियम आयन बैटरी यूज़ करते हैं उनको चार्ज करने के लिए तो आपको चार्जर की ज़रूरत पड़ेगी। तो या तो आपके पास 12 वोल्ट का चार्जर होना चाहिए, और अगर आपके पास 12 वोल्ट का चार्जर नहीं है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं, जो कि चालीस छप्पन ये एक मॉड्यूल है सर्किट, जो कि चार्जिंग सर्किट बोर्ड है, ये बहुत अच्छा बोर्ड रहेगा। अगर आप ये नहीं चाहते हैं तो आप यहाँ पर यूज़ करेंगे ट्रांसफार्मर, और ट्रांसफार्मर में लगाएंगे तीन एम्पियर वाला जो है डायोड, और उसके बाद वहाँ पर बारह वोल्ट का तीन एम्पियर की पावर देने वाला एक अच्छा वाला जो है चार्जर आराम से आप घर पर बना सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि मैं इसका वीडियो बना कर दूँ तो कमेंट करके बता दीजिएगा, मैं इसका भी आपको एक circuit diagram और एक अलग से वीडियो इसका सेपरेट आपको बना कर दे दूँगा, जिससे आप बारह वोल्ट वाला चार्जर बना लेंगे, जिससे आपको थ्री एम्पियर की पावर जो है बहुत अच्छी मिलने वाली है। तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आराम से इसको बनाकर आपको दे दूँगा। अब जो हमारा आइटम है वो है फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा USB module. तो इस मॉड्यूल को आप अगर यूज़ करते हैं तो आपको सबसे ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है अपने एम्पलीफायर में, क्योंकि यहाँ पर आपको एक USB पोर्ट दिया जाता है और जो है चिप लगाने के लिए भी यहाँ पर ऑप्शन दिए जाते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर आपको जो है आपका पेन ड्राइव आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं और एफएम को भी यहाँ पर चला सकते हैं। और सबसे अच्छी बात मुझे यहाँ पर ये लगी है कि ये इस amplifier board के साथ यहाँ पर काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन मिलाता है और जो है आपको एफएम का जो एक्सपीरियंस है वो काफ़ी अच्छा यहाँ पर आपको दे देता है। और मेरे हिसाब से आपको सबसे ज़्यादा बेस्ट रहेगा कि आप अगर बासठ तिरासी आई सी को यूज़ कर रहे हैं तो भी आप इसे यूज़ कर लें, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर आप ये चाहते हैं कि नहीं मुझे बासठ तिरासी आई सी को यूज़ में नहीं लेना है तो आप इस बोर्ड को यूज़ में ले सकते हैं, बारह वोल्ट का ही है ये भी, और बासठ तिरासी आई सी भी यहाँ पर आपकी बारह वोल्ट में चलती है। तो दोनों ही ऑप्शन ठीक हैं, लेकिन मैं यही कहूँगा कि आप कोशिश करें कि आप बासठ तिरासी आई सी को यूज़ में लें, क्योंकि वो मेड इन इंडिया भी रहती है और ये यहाँ पर नहीं बनते हैं बोर्ड, तो मार्केट से आप लेके आते हैं। अगर अमेज़ोन से लेते हैं तो आपको थोड़े महंगे ये ज़्यादा मिल सकते हैं, जबकि बासठ तिरासी आई सी आपको लगभग जो है अगर कोई भी कंपोनेंट यहाँ पर इसका ख़राब भी होता है तो आप इसको रिपेयर कर सकते हैं बहुत ही ईजीली से। मार्केट में इसका सभी सामान आपको बहुत ही ईजी मिल जाएगा और आप किसी भी पुरानी किट में से इसका जो है बासठ तिरासी आई सी का सामान निकाल भी सकते हैं और उसमें लगा भी सकते हैं। सिर्फ आपको वैल्यू यहाँ पर जो है दी होती है पहले से ही, और वैल्यू आपको देखकर ही कैपेसिटर पे पता लग जाएंगी, रेजिस्टेंस आप यहाँ पर देखकर ही पता कर लेंगे। इसकी डेटा शीट्स यहाँ पर अगर आप इसकी निकाल लेते हैं बारह बासठ तिरासी आई सी की, तो उसको डेटा शीट में आपको दे दिया जाता है, सारा सेटअप पता पड़ जाएगा कि इसमें कौन कौन से कंपोनेंट्स को यूज़ किया गया है और कितने रेजिस्टेंस का क्या क्या लगाया हुआ है, सभी आपको जो है रेजिस्टेंस के बारे में पूरी डिटेल्स जो है मिल जाएगी। कोशिश करूंगा कि आपको इसकी डाटा शीट भी प्रोवाइड कर दूं डिस्क्रिप्शन में लिंक में, तो आप ज़रूर से देख सकते हैं। किसी भी कंपोनेंट का आप देखना चाहते हैं तो सभी की डाटा शीट जो है दी, दी होती हैं, आपको बस जो है गूगल पर सर्च करना है कि इसकी डाटा शीट, तो आपको वहाँ पर सभी चीज़ों की डाटा शीट जो है मिल जाती है।
पर आप देखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और आपको जैसी ज़रूरत पड़े आप उस हिसाब से देखें। और यहाँ पर जो बोर्ड है मुझे इसका एक्सपीरियंस काफ़ी ठीक लगा और मैं ये नहीं कह रहा कि ये बोर्ड काफ़ी मतलब ठीक नहीं है, अच्छा बोर्ड है, पर मैं प्रेफर आपको यही करूँगा कि आप बासठ तिरासी ऐसी को यूज़ करें। अगर आप मेड इन इंडिया यूज़ करते हैं तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा मेरे हिसाब से भी और आपके हिसाब से भी। बाकी आपकी चॉइस है। ये बोर्ड भी काफ़ी अच्छा है और इसका जो एक्सपीरियंस है वो भी मैंने देखा काफ़ी अच्छा है। आ, लेकिन मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि मैंने इसमें छोटे वाले Speakers को यूज़ किया था जो कि तीन इंची चार इंची के होते हैं, तो उसमें इसका एक्सपीरियंस इतना ख़ास अच्छा नहीं लगा था मुझे। इसके एक्सपीरियंस आप अगर आप इसे चलाते हैं किसी बड़े वाले Speakers में, जैसे जो जो टीवी के एलईडी टीवी के जो Speakers होते हैं उसको अगर आप यूज़ में लेते हैं जो कि दस वाट में और चार ओम में आ जाते हैं, तो उन्हें आप बूफर वाले जो स्पीकर होते हैं उन्हें यूज़ में लेंगे ना, तो इसका जो साउंड है, जो बेस क्वालिटी है, काफ़ी अच्छी आपको उनमें मिलने वाली है। क्योंकि मैंने खुद भी उसको यूज़ किया था तो मुझे जो है जो एक्सपीरियंस है, रियल टाइम एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा मिला था। एक जो मेरे पास जो मैंने Speakers यूज़ किए हैं उनकी डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, आप उस video पर जाकर देख सकते हैं कि मैंने जो स्पीकर आपको बता रहा हूँ वो स्पीकर कौन से वाले हैं। तो आप ज़रूर से एक बार चेक कर लीजिएगा और आप पता लगा लीजिएगा कि आपके पास ये वाले स्पीकर हैं या नहीं हैं, क्योंकि उन Speakers की जो आवाज़ थी, जो उसकी क्वालिटी थी, काफ़ी अच्छी मुझे इस बोर्ड से मिली। और मतलब साउंड भी इतना प्यारा आ रहा था कि मैं कह सकता हूँ कि हाँ मेरे पैसे यहाँ पर वसूल हो गए। नब्बे रुपये मतलब इस बोर्ड में मैंने नब्बे रुपये खर्च किए तो मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा था। और अगर आप मार्केट से लेने जाते हैं तो यही आपको तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ रुपये में मिलता है बना हुआ, तो उस हिसाब से आपके लिए बेस्ट है, क्योंकि आप एक अच्छा amplifier अपने घर पर बना लेंगे, वो भी इतना हाईली बेस वाला, हाईली साउंड वाला, और बहुत ही मतलब अच्छा है, मेरे हिसाब से बेस्ट है। और ये आपको प्रेफर मैं यही करूँगा कि आप बासठ तिरासी ऐसी को यूज़ करें। बाकी ये video अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं इसी तरीके के और video के साथ। Have nice day, bye bye friends.